गुड मॉर्निंग बच्चों। आज हम आप लोगों को बताएँगे वाक्य परिवर्तन के नियम रचना के आधार पर। तो सबसे पहले जानते हैं सरल से संयुक्त वाक्य में परिवर्तन के क्या नियम हैं। सरल से संयुक्त वाक्य में परिवर्तन करते समय सबसे पहले सरल वाक्यों को दो स्वतंत्र वाक्यों में बदल लें। उसके बाद समुच्चय बोधक शब्दों द्वारा, जैसे और, तथा, एवं, लेकिन, किंतु, परंतु, इसलिए इत्यादि, इन शब्दों द्वारा दोनों वाक्यों को जोड़ दें। जैसे रमेश भूख के कारण परेशान था। अब हमें करना क्या है कि हमें पहले दो स्वतंत्र वाक्य बनाने हैं, सरल वाक्य। रमेश को भूख लगी है, आशय यही निकल के आता है। तो हम पहला वाक्य बनाएँगे, रमेश को भूख लगी है, लगी थी, रमेश परेशान था। अब इन दो वाक्यों को जोड़ेंगे समुच्चयबोधक शब्दों द्वारा। रमेश रमेश को भूख लगी थी इसलिए रमेश परेशान था। ये बन गया सरल से संयुक्त वाक्य। दूसरा उदाहरण देखिए, उसने बाजार जाकर सब्जियाँ सब्जियाँ खरीदी। अब यहाँ पर दो क्रियाएँ हैं तो एक क्रिया लेकर के हम एक स्वतंत्र वाक्य और बना लेते हैं। उसने बाजार जाकर सब्जियाँ खरीदी, वह बाजार गया और सब्जियाँ खरीदी। यहाँ पर और समुच्चय बोधक द्वारा दोनों वाक्यों को जोड़ दिया गया। तीसरा उदाहरण लिखते हैं, मेरे बहुत बुलाने पर भी वह नहीं आया। दो बातें आती हैं, उसने बुला, मैंने बुलाया और वह नहीं आया। तो बस इसी तरह मैंने उसे बहुत बुलाया परंतु वह नहीं आया। यहाँ पे परंतु समुच्चय बोधक द्वारा इस वाक्य को जोड़ा गया है। अगला उदाहरण है, बादल गरज कर चले गए। दो क्रियाएँ हुई, बादल गरजे और चले गए। बस इसी बात को इसी तरह लिख देना है, दो बादल गरजे और चले गए। अगला उदाहरण है, आगे बढ़कर शत्रुओं का सामना करो। तो एक क्रिया जो है बढ़कर, इसे हम मुख्य क्रिया में परिवर्तित कर देते हैं, आगे बढ़ो और शत्रुओं का सामना करो। सरल वाक्य। एक और उदाहरण लेते हैं, पहली गाड़ी छूटने के कारण मैं दूसरी गाड़ी से आया हूँ। यहाँ पर दो बातें आती हैं, तो एक चीज़ है इसे हम यहाँ ये भी बता दें कि जहाँ पे समुच्चय बोधक हम नहीं लगाते हैं वहाँ कॉमा लगाते हैं, तभी वहाँ पे वो संयुक्त वाक्य होता है। पहली गाड़ी छूट गई थी, यहाँ पे कॉमा लगाया गया, समुच्चय बोधक नहीं है। मैं दूसरी गाड़ी से आया हूँ, फिर भी यह संयुक्त वाक्य है।
हाँ बच्चों, आप जानते हैं सरल वाक्य से मिश्र वाक्य बनाने का नियम। सरल वाक्य से मिश्र वाक्य में परिवर्तन के क्या नियम होते हैं? सर्वप्रथम सरल वाक्य को दो उपवाक्यों में इस तरह बांटें कि एक प्रधान उपवाक्य और दूसरा आश्रित उपवाक्य बन जाए। फिर दोनों उपवाक्यों को जो वह, जिसने उसने, जिसे उसे, जहाँ वहाँ, ज्यों ही त्यों ही, जैसा वैसा, यदि तो इत्यादि समुच्चय बोधक शब्दों द्वारा जोड़ दें, जैसी जहाँ जरूरत हो। अब इसका उदाहरण लेते हैं। जैसे सरल वाक्य है, विपत्ति में धीरज रखना चाहिए। यहाँ पे समय का भान होता है, इसलिए यहाँ पे जब तब लगाकर हम वाक्य मिश्रित वाक्य बनाएँगे। जब विपत्ति आए तब धीरज रखना चाहिए। दूसरा वाक्य है, शिक्षक के सामने बच्चे शांत रहते हैं। यहाँ पर भी समय का भान होता है तो जब तक लगा के वाक्य बनाएँगे। जब तक शिक्षक शांत रहते हैं तब तक बच्चे शांत रहते हैं। जब तक शिक्षक रहते हैं तब तक बच्चे शांत रहते हैं। अगला उदाहरण है, सत्य बोलने वाले को कोई नहीं डरा सकता। यहाँ पे विशेषता की बात आती है, इसलिए विशेषण आश्रित उपवाक्य से वाक्य बनेगा। जो सत्य बोलता है, यह आज से विशेषण आश्रित उपवाक्य है, उसे कोई नहीं डरा सकता। अगला उदाहरण है, वह स्वयं को विद्वान समझता है। इसका मतलब वह समझता है कि वह विद्वान है। बस इसी तरह इसको बना देना है। वह समझता है कि समुच्चय बोधक लगा करके वह विद्वान है। अगला उदाहरण है, मोहन के घर के पास मेरा भी घर है, यानी मोहन का और मेरा घर पास है। यहाँ पर हम इसको मिश्र में कैसे परिवर्तित करेंगे? क्योंकि स्थान का बोध हो रहा है, इसलिए जहाँ वहीं या वहाँ। जहाँ मोहन का घर है वहीं मेरा भी घर है। अब आते हैं तुम्हारा सरल वाक्य लेते हैं, तुम्हारी तरह कोई नहीं गाता। यहाँ क्रिया की रीत की बात हो रही है, इसलिए तरीका की बात हो रही है, इसलिए जैसा वैसा लगा करके हम मिश्रित वाक्य बनाएँगे। जैसा तुम गाते हो वैसा कोई नहीं गाता। हाँ, आप जानते हैं संयुक्त से सरल वाक्य में परिवर्तन के नियम। तो संयुक्त से सरल वाक्य बनाते समय सर्वप्रथम वाक्य में प्रयुक्त समुच्चय बोधक शब्दों को हटा दें, क्योंकि संयुक्त वाक्य में समुच्चय बोधक अव्यय लगे होते हैं। फिर पहले की वाक्य की क्रिया को इस प्रकार बदलें कि वाक्य का मूल भाव न बदले। जैसे उसने खाना खाया और सो गया।
अब आशय निकल के आता है कि वह खाना खाकर सो गया। बस यही सरल वाक्य है। तो खाना खाया एक क्रिया, सो गया दूसरी क्रिया। तो पहले वाक्य की क्रिया को हम बदल देते हैं। उसने खाना खाया और सो गया, वह खाना खाकर सो गया, यह वाक्य बनता है। दूसरा उदाहरण लेते हैं संयुक्त वाक्य का, कल पानी बरस रहा था इसलिए मैं नहीं आया। यहाँ पर सरल वाक्य बनाते समय एक क्रिया को हम बदल दें, बदलेंगे। पानी बरसने के कारण मैं कल नहीं आया, इसलिए समुच्चय बोधक को हटा करके एक क्रिया बदल करके यह वाक्य बना। अब आते हैं मिश्र से सरल वाक्य में परिवर्तन। मिश्र वाक्यों को सरल वाक्य में परिवर्तित करते समय सर्वप्रथम वाक्य के आरंभ में और बीच में लगे समुच्चय बोधक शब्दों को हटा दें। फिर वाक्य को ऐसे जोड़ें कि मूल अर्थ या भाव न बदले। इसमें ध्यान दें कि इसमें आश्रित उपवाक्य की क्रिया को ही बदलते हैं। जैसे मिश्र वाक्य है, रणधीर ने कहा कि तुम्हें बाजार जाना है। इसमें आश्रित संज्ञा आश्रित उपवाक्य है, तुम्हें बाजार जाना है। इसी वाक्य क्रिया को हम बदलेंगे। रणधीर ने मुझसे बाजार जाने के लिए कहा, यह बना सरल वाक्य। अब आते हैं दूसरा उदाहरण, चूंकि वह अपराधी था इसलिए उसे सजा दी गई। यहाँ पर चूंकि वह अपराधी था यह आश्रित उपवाक्य है, इसलिए इसी वाक्य की क्रिया को हम बदलेंगे। अपराधी होने के कारण उसे सजा दी गई। मिश्र वाक्य से संयुक्त वाक्य में परिवर्तन के नियम को अब हम जानेंगे। मिश्र से संयुक्त वाक्य बनाते समय सर्वप्रथम उपवाक्यों को प्रधान वाक्यों में बदल दें। फिर मिश्र वाक्य के समुच्चय बोधक शब्दों द्वारा दोनों वाक्य को जोड़ दें। यहाँ पर संयुक्त वाक्य के समुच्चय बोधक को जोड़ेंगे और जो मिश्र वाक्य के नित्य संबंधी अव्यय होते हैं उन्हें हटाते हैं। जैसे मिश्र वाक्य है, यदि अकाल पड़ा पड़ेगा तो लोग मरेंगे। इसमें हम यदि और तो को हटा देंगे और संयुक्त वाक्य समुच्चय बोधक अव्यय को जोड़ेंगे। अकाल पड़ेगा और लोग मरेंगे। हाँ, अब एक और उदाहरण लेते हैं। मिश्र वाक्य है, जब वह दिल्ली गया तब उसे नौकरी मिली। यहाँ पर जब और तब दोनों शब्द को हम हटा देंगे और उसकी जगह समुच्चय बोधक शब्द जोड़ेंगे। वह दिल्ली गया और उसे नौकरी मिली। एक वाक्य इस तरह बने, बनेगा संयुक्त का, और एक वाक्य और बन सकता है, वह दिल्ली गया इसलिए उसे नौकरी मिली।
अब आते हैं संयुक्त से मिश्र वाक्य में परिवर्तन का नियम जानेंगे। संयुक्त से मिश्र वाक्य में बदलते समय सर्वप्रथम संयुक्त वाक्य के निरपेक्ष वाक्य को छोड़कर शेष को अप्रधान वाक्य में बदल दें। निरपेक्ष यानी आकांक्षा रहित वाक्य, प्रधान वाक्य। ऐसी स्थिति में संयुक्त वाक्य के समुच्चय बोधक शब्दों को हटा देते हैं और मिश्र वाक्य के नित्य संबंधी योजकों, अव्ययों और शब्दों का प्रयोग करते हैं। जैसे संयुक्त वाक्य है, वह व्यक्ति सड़क पार कर रहा था और दुर्घटनाग्रस्त हो गया। यहाँ पर और शब्द को हम हटा देंगे और यहाँ पर वाक्य इस तरह बनाएँगे, वह व्यक्ति दुर्घटनाग्रस्त हो गया जो सड़क पार कर रहा था। दूसरा वाक्य लेते हैं, वह धनी है परंतु सुखी नहीं है। यहाँ पर इसे हम मिश्र बनाते समय दो योजकों यद्यपि और तथापि को जोड़ेंगे। यद्यपि कि वह धनी है तथापि सुखी नहीं है, यह मिश्र वाक्य बना। अब इस पर हम आप लोगों को कुछ गृह कार्य दे देते हैं। निम्नलिखित वाक्यों को संयुक्त और सरल वाक्य में परिवर्तित कीजिए। यहाँ पर जो वाक्य दिए गए हैं वो सरल हैं, ध्यान से सुन लें। पहला वाक्य है, सूर्योदय होते ही चिड़िया चहकने लगी। दूसरा वाक्य है, घंटी बजते ही सभी छात्र छात्राएँ कक्षा से बाहर आ गए। तीसरा वाक्य है, वह मुझे देखकर खिसक गया। चौथा वाक्य है, रात के बारह बजते ही मैंने पढ़ना बंद कर दिया। पांचवा वाक्य है, सभा समाप्त होते ही वह घर लौट आया। छठा वाक्य है, मैंने एक दुर्बल व्यक्ति को देखा। यह सब आप अपनी कॉपी पर करेंगे।